दोस्तों, जैसे हमारे सीढ़ी का काम खत्म हो जाता है, सीढ़ी की कंस्ट्रक्शन हो गई, Tile या marble लग गया, उसके बाद काम आता है railing का। और अगर आप एसएस की railing लगाने जा रहे हो, स्टेनलेस स्टील की railing लगाने जा रहे हो, तो ये वीडियो ज़रूर देख लेना, काफ़ी काम की आपकी वीडियो हो सकती है कि एसएस की railing लगाई कैसे जाती है, फुल प्रोसीजर बताऊंगा, चेक कैसे करनी है, और भी काफ़ी चीज़ें इसमें बताऊंगा। मतलब आपको ज़रूर ये वीडियो देख लेनी है और ज़रूर ये चीज़ें चेक कर लेनी है जब भी आप एसएस की railing घर पे लगाने जाओ। तो कंप्लीट वीडियो देखो, आठ से दस मिनट आपके लूँगा, लेकिन इसमें कंप्लीट डिटेल आपको देके जाऊंगा। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वो लाल बटन जो दिख रहा है सब्सक्राइब जिस पे लिखा है उसको क्लिक कर लो, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि जो भी डेली मैं वीडियो डालता हूँ House Construction के रिलेटेड या सिविल के रिलेटेड, वो आपके काफ़ी काम हो सकती है। तो शुरू करता हूँ। सबसे पहली चीज़ क्या होती है, जो भी स्टेयर है उसमें होल किया जाता है, कोर किया जाता है। और ये कोर आपको ध्यान रखना है, मतलब तीन इंच से कम कोर आपका नहीं होना चाहिए, मतलब ढाई इंच तो आपका ये कोर होना ही होना चाहिए। होल कर दिया, उसके बाद उतने साइज़ की पाइप कटिंग की जाती है। जैसे आप सामने देख रहे हो पाइप कटिंग कर ली। ये पाइप किसके काम आती है? ये पाइप कटिंग करने के बाद जो हमारा पिलर होते हैं, सेकेंडरी पिलर आप इनको बोल लो, छोटे छोटे जो पिलर हमारे स्टेयर्स पे आने वाले हैं, उनमें आगे वेल्ड किया जाता है। जब एक बार उनको वेल्ड किया जाता है तो उसी दौरान आपको ध्यान रखना है कि जो वेल्डिंग की जा रही है, जो वेल्डिंग मटेरियल यूज़ किया जा रहा है, उसमें कौन सी रॉड यूज़ की जा रही है, क्योंकि इसमें सस्ती रॉड्स भी आती है। कुछ कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं, सस्ती रॉड यूज़ कर लेते हैं। तो आपको क्या करना है, एग्रीको टाटा की रॉड्स होनी चाहिए, या नोट कर लो A R C arc L O three zero eight L sixteen. ये आपको देखना है कि उस रॉड पे लिखा हुआ है उसके बॉक्स पे कि नहीं। अगर लोकल कंपनी के मत लगवाओ क्योंकि काफ़ी इफेक्ट वो आपकी उसमें डाल सकती है। तो arc L O three zero eight L sixteen आपको यूज़ करनी है। क्लियर यहाँ हो गया। जब उसके आ, उसको टांका लगाया जा रहा है या उसकी वेल्डिंग की जा रही है, ठीक है, इलेक्ट्रॉइड का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट चीज आपको ध्यान देनी है, देखो प्रोसेस में बताते जाता हूँ साथ साथ में प्रोसेस कंप्लीट, उसके बाद हम इसकी चेकिंग करेंगे। एक बार हमारी railing लग गई, चेकिंग हम उसकी करने वाले हैं। इस पे पहले एक वीडियो आ चुकी थी जिसमें रेट सब कुछ बताया था, और मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आगे बताने वाला हूँ, मेजरमेंट कैसे करते हैं। कुछ कॉन्ट्रैक्टर काफ़ी बेवकूफ़ आपको बना सकते हैं, तो मेजरमेंट का भी आपको देखना है। देखो एक बार जब हमने वो उसको नीचे पाइप फिक्स कर ली कटिंग करके, उसके बाद उसको ये जो पिलर है इनको खड़ा कर देना है और इनको फिक्स किया जाता है। जैसे आप सामने देख रहे हो पिलर खड़े किए जा रहे हैं, तो इनको फिक्स किया जाता है। और इनकी अलाइनमेंट आपको देखना है कि प्रॉपर वर्टिकल है कि नहीं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि अगर वर्टिकल नहीं होंगे ना, सीधे नहीं होंगे ना एकदम, तो ये थोड़े टिल्ट दिखेंगे और railing काफ़ी ख़राब उसमें दिखती है। जब एक बार वेल्डिंग हो जाए तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी रखनी है। देखो ये लगते जा रहे हैं और इसमें आगे मैं बताऊंगा कि कितने डिस्टेंस पे आपको लगाने होते हैं, लेकिन मोस्टली आपको एक ध्यान रखना है, जब भी आप इनको लगवाओ तो एक स्टेयर छोड़ के लगवाओ, क्योंकि वो थोड़ा अच्छा दिखता है, एक देखने में अच्छा लगता है और सेफ भी रहता है। अगर काफ़ी दूर लगाओगे तो वो सेफली थोड़ा कम हो जाता है। एक बार ये कॉलम फिक्स हो जाते हैं तो आपको एक बार चेक कर लेना है कि प्रॉपर वर्टिकल है कि नहीं है, ये चीज़ भी आपको देख लेनी है।
उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस रहता है, जो हमारी पाइप आ गई, ऊपर जो पाइप आने वाली है दो इंच की, ये मोस्टली पाइप आप यूज़ करोगे, काफ़ी अच्छी है, हाथ में भी आ जाती है, पकड़ने में ईजी होती है। और कभी भी स्केयर पाइप मत यूज़ करना, भले आप जो पिलर्स हैं वो स्केयर शेप के कर रहे हो, पाइप स्केयर शेप के, लेकिन ऊपर पकड़ने वाली वो आपको गोल ही रखो, क्योंकि ईजिली वो पकड़ने में अच्छा होता है। और मैं पहले बता चुका हूँ आपको, जो आउटडोर railing करनी है, आउटडोर में जो railing लगाओगे वो ग्रेड 304 या 316 होना चाहिए, और जो इंडोर railing आप करोगे वो 202 ग्रेड आप यूज़ करो, क्योंकि अगर 304 आप बाहर लगाते हो तो क्रोजन नहीं लगती है, इसका कलर पीला कम होता है, इसमें रस्ट कम लगती है। अगर 202 ग्रेड आपने बाहर लगा दिया, पानी में लगा दिया, तो उसमें रस्ट लगने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ये पहले मैं बता चुका हूँ। अगर रेट की भी बात कर लूँ मैं इसी वीडियो में भी, तो आपको जो तीन सौ चार ग्रेड पड़ता है वो साढ़े सात सौ से लेके बारह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चलता है। बाकी डिपेंड होता है आपके डिज़ाइन पे, बीच में कितनी पाइप्स लगा रहे हो, कितने कॉलम छोड़ के लगा रहे हो, वो डिज़ाइन पे डिपेंड होता है। लेकिन सात सौ, साढ़े सात सौ से पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका शुरू हो जाता है। मेजरमेंट में आगे बताने वाला हूँ। और जो दो सौ दो ग्रेड होता है वो आपको छः सौ, साढ़े छः सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से स्टार्ट हो जाता है। ये इतना क्लियर हो गया, ये आपका फिक्सिंग हो गया, मतलब पाइप लग गई। उसके बाद क्या होता है, बीच में जो स्ट्रिप्स आती हैं वो लगनी है, वो डिपेंड होती हैं, आप दो चूज़ करते हो, तीन चूज़ करते हो, चार, पाँच, छः, वो आप पे डिपेंड होता है। और वो प्रॉपर आपने देख लेना कि उसको प्रॉपर फिक्सिंग किया जा रहा है। जब एक बार फिक्सिंग हो जाता है उसके बाद इसको क्या करना है, आपको उसको बोलना है कि ग्राइंड कर दे, मतलब उसके सरफेस जो है पूरा फिनिश कर दे, ये भी आपको ध्यान देना होता है। उसके बाद क्या करना है आपको, जब एक बार ये सब कुछ फिक्सिंग हो जाए, जो इसके कॉलम्स होते हैं उसमें एक केमिकल यूज़ करना है। मोस्टली जगह मैंने क्या देखा है कि वाइट सीमेंट डाल देते हैं, वो काफ़ी गलत चीज़ है, आपको वाइट सीमेंट कभी नहीं डालना है। आप देख रहे हो एरल डिलाइट, मतलब ये आपको यूज़ करना है एरल डाइट। ये एक अच्छा केमिकल, कुछ ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, ये तीन सौ अस्सी या चार सौ रुपये की आपको एक ट्यूब पड़ेगी और दो से तीन ट्यूब लगेंगी आपका अगर पचास से साठ स्क्वायर फीट है तो इसको आपको फिल करना। और ये क्या होता है, फ्लोएबल होता है, जब आप एक बार इसको लगा दोगे और विद इन ट्वेंटी फोर आवर एकदम एक स्ट्रॉन्ग पत्थर की तरह हो जाता है, तो ये आपको यूज़ करना है। मैंने मोस्टली जगह देखा है क्या करते हैं, जो वाइट सीमेंट होता है वो फिल किया जाता है, वो कभी नहीं करना है, काफ़ी बड़ी मिस्टेक होती है क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर पैसे बचाते हैं। तो ये चीज़ आपको यूज़ करनी है जो मैंने आपको पहले बताई, और एक सब कॉलम में आपको लगवा देनी है। उसके बाद ग्राइंडिंग कर लेनी है, जैसे आप देख रहे हो फिनिशिंग कर देनी है, और उसके बाद हमारी railing रेडी, यही प्रोसेस होता है। अभी हम आते हैं इसके मेन चीज़ें आपको क्या चेक करनी है और मेजरमेंट कैसे की जाती है। देखो पहली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसकी मेजरमेंट कैसे की जाती है। तो इसकी मेजरमेंट के लिए क्या किया जाता है, जो भी आपकी पाइप होती है, थ्रू आउट पाइप होती है, मतलब जहाँ जहाँ आपकी railing की जो टॉप पाइप होती है वो लगी होती है, उसकी मेजरमेंट की जाती है। मतलब जो पिलर्स हैं, पिलर्स को छोड़ के भी मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। पिलर्स को छोड़ के जैसे ये हमारा बैंड स्टार्ट हुआ, यहाँ से लेके नीचे हम जैसे जैसे जाते जाएंगे, सब जो भी पाइप होगी उसकी मेजरमेंट की जाती है, वो रनिंग फीट में हमारी आती है, तो उसी हिसाब से रेट हमें लगता है। रनिंग फीट में हमारे आ गया मतलब वो जितनी भी होगी, पचास फीट होगी, साठ होगी, सेवन साठ इंटू सात सौ पचास आप कर दोगे, क्योंकि पर स्क्वायर फीट की कॉस्ट जो आपने पहले मेंशन की होगी उसी हिसाब से ये हमारा रेट आता है। तो आपकी मेजरमेंट किसके हिसाब से होगी, जितनी भी आपकी टॉप पाइप लगी होगी। ये कॉन्ट्रैक्टर फेक आपको कर सकते हैं, कॉलम आपका इंक्लूड कर सकते हैं, काफ़ी चीज़ें करते हैं, तो ये आपको ध्यान देना। दूसरी चीज़ इसमें ध्यान देनी है आपको, जो आपका ये मेन पिलर्स होते हैं, ये कॉलम्स होते हैं, ये मेन पिलर्स का जो रेट होता है ये अलग से आता है। मतलब ये हम बात करें पंद्रह सौ रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं और दस से बीस हज़ार तक जाते हैं पिलर्स। ये इनके अलग अलग डिज़ाइन होते हैं। सामने जो पिलर आप देख रहे हो ये थ्री थाउजेंड का पिलर है और इसके रेट्स अलग आते हैं। ये पर स्क्वायर फीट में नहीं आता, ये पिलर्स आपको अलग रेट में पड़ेंगे। जितने पिलर्स होंगे उस हिसाब से आपका ये कॉस्ट अलग से इसकी ली जाएगी। ये चीज़ भी आपको पहले ही क्लियर रखनी है। और अगली चीज़ जो चेक आपको करनी है वो करनी है कि जो भी आपकी पाइप यूज़ की जा रही है, कॉलम्स यूज़ किए जा रहे हैं, उस पर मेंशन है कि ये कौन सा ग्रेड है। इधर जैसे सामने आप लिख रहे हो फोर स्टील जिंदल तीन सौ चार ग्रेड, तो ये ज़रूर मेंशन होना चाहिए। कई लोग बोलते हैं कि हम चार तीन सौ चार ग्रेड यूज़ कर रहे हैं, तीन सौ सोलह कर रहे हैं, लेकिन वो होता दो सौ दो है क्योंकि उस पर लिखा नहीं होता है। आपको हमेशा वही स्टील यूज़ करवाना है जिसके पिलर्स पे भी लिखा हो तीन सौ चार ग्रेड है या दो सौ दो ग्रेड। ये सब चीज़ें देख के ही आपको हमेशा पाइप यूज़ करनी है। अगली चीज़ क्या धोखाधड़ी होती है, जो नीचे कैप्स आती हैं, ये कैप जो लगी है मेन पिलर की हो गई या पिलर्स की हो गई, ये लोकल भी आती है। ये मतलब ऐसे अगर ग्रेड वाइज होगी तो चालीस या पचास रुपये का पीस होता है, लेकिन लोकल अगर लेंगे तो पंद्रह से बीस रुपए का पीस मिल जाता है। तो आपको ये मेंशन रखना है, उसको बोल देना है कि ये जो आप यूज़ करने जा रहे हो ये आपका तीन सौ चार या तीन सौ सोलह या जो भी ग्रेड का आप स्टील यूज़ कर रहे हो उसी ग्रेड की होनी चाहिए। ये भी उससे मेंशन करवा लेना है क्योंकि ये फेक यूज़ कर देते हैं। बीस से पच्चीस रुपये की वो कैप आती है, वो लगवा के आपको छोड़ देंगे। नेक्स्ट चीज़ आपको यूज़ करनी है, जो कॉलम का डिस्टेंस है वो पहले क्लियर आउट कर लेना है। जब भी railing लगवाने जाओ आपको रखना है कि दो स्टेयर शूट के करोगे कि एक स्टेयर छोड़ के करोगे, ये पहले ही मेंशन होना चाहिए। क्योंकि कुछ क्या करते हैं, पहले रेट फिक्स हो जाएगा सात सौ साढ़े सात सौ, उसके बाद आपका क्या करेंगे दूर दूर लगा देंगे। ऊपर के वो जो जैसे मैंने कहा जो बीच की सेंटर की पाइप्स आती हैं, ये तीन होंगी चार होंगी, कितने स्पेसिंग पे होंगी, स्पेसिंग डिज़ाइन सब कुछ आपको पहले ही मेंशन कर लेना है, क्योंकि इसी पे डिपेंड होता है कि अगर आपने डिज़ाइन कुछ और बोला हो दिख करके सात सौ रेट कुछ करके और फिक्स कर दिया हो तो वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत उसमें आ जाती है। तो ये मेन मेन चीज़ें होती हैं जब भी railing लगवाओगे तो ग्रेड, रेट, मेजरमेंट और कैसे फिक्सिंग करनी है, ये सब चीज़ें ध्यान रखोगे तो अच्छी railing आपके घर में लग जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। ये दस से पंद्रह चीज़ें चेक करनी होती हैं, अगर ये प्रॉपर से चेक कर ली तो आपके घर में अच्छी railing लग जाएगी। I hope आपको समझ आ गया होगा क्या क्या चीज़ें चेक करनी है और कैसे प्रोसीजर होता है। ऐसी वीडियोस हम लाते रहेंगे आपके लिए, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो। Thank you guys.